मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, नमस्कार। आज मैं आप लोगों को class 8th का जो हनी ड्यू बुक है उसके फोर्थ लेसन की बात करने जा रहा हूँ, जिसका नाम है Bepin Choudhury's Lapse of memory. Bipin Chaudhary की बुद्धि का लोप, स्मृति का लोप, जो जिसे लिखा है सत्यजीत रे ने। मेरे बच्चे, वैसे तो मैं प्रश्नोत्तर इसमें दिए हैं मैंने, लेकिन थोड़ी सी समरी की बात कर लेता हूँ ताकि आपको थोड़ा याद रहे। ध्यान रखिए, बिपिन चौधरी जो हैं वो एक ऑफिस में काम करते थे और प्रत्येक सोमवार को अपने ऑफिस के बाद लौटने के बाद कालीचरण की पुस्तक की दुकान थी जो मार्केट में थी, कम से कम पाँच पुस्तकें अपने पूरे सप्ताह के लिए खरीदते थे। उसी समय उनकी मुलाकात एक परिमल घोष नामक व्यक्ति से होती है। वह उन्हें पहचानने की बात करता है और कहता है, अरे भाई बिपिन बाबू, मैं तो आपको जानता हूँ, आप तो मेरे साथ वहाँ रांची में रहे थे। तो वो रांची में होने की बात करता है और उनके पूरे परिवार की बात करता है और बहुत सारी बातें करता है। लेकिन यह बात, इस बात पर बिपिन बाबू को किसी प्रकार का कोई ध्यान नहीं आता कि मैं कभी रांची भी गया हूँ। आखिर में ये बात और आगे बढ़ती है, वो सभी बातें बताता है, लेकिन वो पहचानने की बात पहचान नहीं पाते हैं। वो ये भी बताता है कि हम तुम्हें कार से लेकर हडरू झरना गए थे, जहाँ तुम्हारी चोट चोट लग गई थी, तुम गिर पड़े थे, मैं आयोडीन लाया था और वहीं पर मिस्टर दिनेश मुखर्जी जो हैं वो भी आपको जानते हैं। तो इस प्रकार से फिर वो दिनेश मुखर्जी के पास फ़ोन करते हैं और दिनेश मुखर्जी बहुत अच्छा व्यक्ति नहीं था, उससे फ़ोन करते हैं, लेकिन आखिर में वो बताते हैं नहीं नहीं उन्नीस सौ अट्ठावन में तो मैं अपने साथी जो हमारे दोस्त हैं हरिदास बागची जो कि कानपुर में हैं, उनके यहाँ मैं कार्यक्रम में था, एक पूजा कार्यक्रम में था। आखिर में इसके बाद चुनीलाल आता है जो उनका एक क्लासमेट है और वो नौकरी की बात करता है कि मुझे नौकरी दिला दीजिए, मेरे पास कुछ है नहीं, मैं बहुत गरीब, इस समय हालत ख़राब है। लेकिन वो किसी प्रकार का बिपिन बाबू कोई मदद नहीं करते हैं। आखिर में उसके बाद चुनीलाल भी कह देता है कि हाँ आप तो वहीं थे, आप गए थे। उनसे भी जानकारी करता है कि क्या मैं रांची में गया था। लेकिन बाद में जब वो अपनी स्मृति की बात करता है कि छः सात साल पहले जो घटना घटी वो मैं भूल कैसे गया, तो वो डॉक्टर परेश चंद्रा जो एक फिजिशियन थे उनके पास जाता है, लेकिन डॉक्टर परेश चंद्रा उसके लक्षणों को देख करके अपने आप में कंफ्यूज हो जाते हैं और कहते हैं भैया ऐसा कैसे हो सकता है, अच्छा तुम चाहो तो एक बार रांची जाकर देखो। तो रांची भी जाते हैं बिपिन बाबू, लेकिन बाद में पता चलता है जब वापस आते हैं कि यह सब चुन्नी लाल की चाल थी, उसकी ट्रिक थी, और उसके ट्रिक में फंस गए थे एक दोस्त की मदद न करने के कारण। बेटा इसी प्रकार से इस कहानी का कुछ कुछ सारांश है, कभी सारांश भी पूरा आपको दूंगा। बस आपको ज़रूरत है कि हमारा साथ देने की, थोड़ा आप सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक करते रहिए, हमारा साथ दीजिए, तो मैं आगे इस पर वीडियो बनाऊंगा। बहरहाल इसमें मैं आपको प्रश्नोत्तर दे रहा हूँ। नाउ देखिए question number one, why did the man stare, व्यक्ति ने क्यों घूर कर देखा, एट बिपिन बाबू, बिपिन बाबू की ओर, इन डिसबिलीफ, बड़े ही अविश्वास के साथ, बड़े ही अविश्वास के साथ बिपिन बाबू को उस व्यक्ति ने घूर कर क्यों देखा? तो मेरे बच्चे, वह व्यक्ति हालांकि परिमल घोष हैं, इसमें बात नहीं कही गई है, लेकिन परिमल घोष ने जब वो पुस्तकें खरीद रहे थे उस समय वो जाकर के उन्होंने तमाम प्रकार की बातें की थी कि आप कहाँ रहते हो, उनका परिचय लेना चाहता था और, और मैं सब कुछ जानता हूँ, इस प्रकार से ऐसा उसके साथ हुआ था। लेकिन मेरे बच्चों, क्योंकि यहाँ पर आंसर देना है मुझे, तो याद रखिए जिस टेंस में हमारा क्वेश्चन होता है आंसर उसी टेंस में देना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात यह है, आंसर की शुरुआत प्रायः वहां से करनी चाहिए जहां पर हेल्पिंग वर्ब दी गई हो। जैसे यहाँ पर वाई दिया हुआ है, अब वाई लगा हुआ है तो वाई के लिए जब अगला क्लास उसका आंसर का क्लास बनाते हैं तो उसमें क्या करते हैं, या तो आप because लगाई लगा दीजिए, या दैट लगाइए, या सो लगाइए, या टू लगा करके ऐसे आंसर बनाए जाते हैं। तो इस आंसर को इस प्रकार से देख लेते हैं, क्योंकि वो जो गया था तो उसने ये भी अब तर्क दिया था कि मैं तो आपके साथ बंगले पर बैठकर मैं चाय पी चुका हूँ और आप मुझे पहचान ही नहीं रहे हैं। इस प्रकार से उसने ऐसा आंसर दिया था। अब इसे आंसर में देख लेते हैं। The man stared at Bepin Babu in disbelief because he could not recognise the man, क्योंकि जो बिपिन बाबू थे वो आदमी को पहचान नहीं सके थे, जबकि he had taken tea with him in his bungalow, जबकि उसने अपने बंगले पर उनके साथ चाय पी थी। दूसरा क्वेश्चन देखिए, where did Bepin Babu say he went in October 58? Bipin Babu ने कहाँ कहा ही वेंट अपने जाने का इन अक्टूबर 58, अक्टूबर उन्नीस सौ अक्टूबर 58 उन्नीस सौ अट्ठावन में उन्होंने कहाँ जाने की बात कही? तो बिपिन बाबू ने कहा था कि अरे सन अट्ठावन में तो मैं पूजा, एक कार्यक्रम था, हमारा जो दोस्त था कानपुर में उसके साथ पूजा का कार्यक्रम था। इसी बात को आप आंसर में देख लीजिए। Bepin Babu said that he went in October 58 for puja with a friend in Kanpur.
तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, mention any three or more things that Parimal Ghosh knew about Bepin Babu. अर्थात कोई तीन अथवा इससे अधिक बातें बताइए जो बिपिन घोष के बारे में परिमल घोष जानते थे। परिमल घोष बताता है कि अरे भाई, जब हम चाय पी रहे थे उस समय आपने ही बताया था कि आपके बच्चे नहीं हैं, आपकी पत्नी जो है दस वर्ष पहले मर चुकी, मर चुकी थी, और आपने ये भी बताया था कि आपका एक जो भाई था वो पागल होकर के मर चुका है। इस प्रकार से जानकारी आपने दी थी और तमाम अंतरंग बातें, अंदर की बातें भी बताई थी, लेकिन यहाँ हमें तीन ही बातें बतानी हैं। तो आप देखें answer, Parimal Ghosh knew many things about Bepin Babu. Parimal Ghosh Bipin Babu के विषय में तमाम कई बातें जानते थे। That he had no children, कि उनके कोई बच्चे नहीं हैं। His wife had died ten years ago, उनकी पत्नी दस वर्ष पहले मर चुकी थी। His only brother had died insane, और उनका इकलौता भाई पागलपन से मर गया था। फोर्थ देखिए, why did Bepin Babu worry? Bipin Babu क्यों चिंतित हो गए थे? About what Parimal Ghosh had said, जो परिमल घोष ने कहा था उसको लेकर क्यों चिंतित थे? तो मेरे बच्चे स्वाभाविक है, जब अपरिचित परिमल घोष ने उसकी हर बात बता दी, तुम्हारी पत्नी मर गई थी, तुम्हारे भाई भी ऐसे मरे और तुम्हारा कोई बच्चा नहीं है, इस प्रकार से जब वो जानकारी दी तो एक प्रकार से मन में चिंता हो गई थी बिपिन बाबू के। इसलिए उन्हें ये फिर उन्होंने सोचा कि ये आदमी कह रहा है कि मैं रांची में रहा हूँ तो हो सकता है ये बात सत्य हो, फिर आखिर मेरी ऐसा तो नहीं मेरी स्मृति जो मेरी याददाश्त है वो खो गई, खो रही हो और लैप्स हो रही हो, लोप हो रहा हो, ये सोचकर चिंतित थे। अब इसी का आंसर देखिए, Bepin Babu worried about what Parimal Ghosh had said, ये तो क्वेश्चन सही मिला और because लगा दिया, because he knew, क्योंकि वो जानते थे सम इंटीमेट डिटेल्स, कुछ अंतरंग बातें ऑफ हिज फैमिली, उनके परिवार की, एंड थॉट दैट, और ये उन्होंने सोचते थे how he could make such a mistake, कि उनसे इस प्रकार की गलती हो कैसे सकती है about the Ranchi trip, Ranchi trip को लेकर आखिर उनसे इस प्रकार की गलती कैसी हो सकती है, इसलिए वो बेहद चिंतित थे क्योंकि परिमल घोष ने उन्हें ऐसा बताया था। क्वेश्चन नंबर पाँच देख लीजिए, how did he try to decide who was right, उन्होंने कैसे तय किया हु वाज राइट, कौन सही है, his memory और परिमल घोष, उनकी याददाश्त ठीक है या परिमल घोष सही हैं। इसका उत्तर इस प्रकार से समझिए, जब परिमल घोष ने बहुत सारी बातें बताई, उसमें ये भी कहा था कि अरे भाई आपके पास में जो मिस्टर मुखर्जी रहते हैं, मुखर्जी तो आपके साथ ही थे वहाँ रांची में, तो इसलिए जब ऐसी बात कर दी तो उन्होंने सोचा कि अरे ये परिमल घोष सही हैं या उनकी स्मृति सही है। तो मुखर्जी के बात पास उन्होंने फ़ोन करने की पहले सोचा लाओ मिलने जाके, पास में ही रहते थे उनके, तो वो फिर वहाँ गए नहीं, लेकिन उन्होंने फ़ोन करके सोचा ये जानने के लिए। तो इसी को आप आंसर में दीजिए, जस्ट बिफोर लंच, लंच से ठीक पहले बिपिन बाबू ट्राइड, बिपिन बाबू ने कोशिश की टू रिंग अप, फ़ोन करने की दिनेश मुखर्जी, दिनेश मुखर्जी को डिसाइड, यह तय करने के लिए who was right his memory or Parimal Ghosh, कि उनकी स्मृति सही है या परिमल घोष। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, why did Bepin Babu hesitate, Bipin Babu क्यों हिचकिचाते थे to visit mister Mukherjee, mister Mukherjee को के पास जाने में बिपिन बाबू क्यों हिचकिचाते थे? Why did he finally decided to phone him, आखिर उन्होंने अंत में फ़ोन करने का निर्णय क्यों ले लिया? तो मेरे बच्चे वो इसलिए हिचकिचाते थे क्योंकि मिस्टर मुखर्जी जो थे वे बड़े ही मजाकिया स्वभाव के थे, उनका स्वभाव बहुत अच्छा नहीं था, इसलिए सोचते थे मैं उनके पास जाऊंगा, सामने जाऊंगा तो फिर वो हंसी मजाक करेंगे कि पूछेंगे बताओ इस आदमी की मेमोरी ही खो गई है। और अंत में वो इसलिए गए कि फ़ोन इसलिए किया कि सामने बात करना वास्तव में कठिन होता है और फ़ोन पर चाहे जैसे बात कर लो। दूसरा एक कारण ये भी था कि उनको ये बात परमानेंट परेशान कर रही थी। अब इसी को आंसर में देखिए, आंसर थोड़ा बड़ा हो रहा है, आप चाहें तो छोटा कर सकते हैं। तो देखिए, Bepin Babu hesitated to visit Mister Mukherjee because he did not want to listen his ruthless sarcasm, क्योंकि वह उनके क्रूर कटाक्ष को सुनना नहीं चाहता था। If he had really never been to Ranchi, what would Dinesh think for his confirmation? तो सोचते थे कि उनके कंफर्मेशन का जब वो इस बात का कंफर्म करेंगे तो दिनेश क्या सोचेगा, इसलिए वो घबराते थे। और दूस he finally decided to phone him, उन्होंने अंत में फ़ोन करने का निर्णय लिया because the previous day's encounter was occupying, क्योंकि जो पहले जो परिमल घोष ने उन्हें उनसे जो एनकाउंटर किए थे, कुछ चीज़ें पूछी थी, वो उनके कब्जे में आ गए थे, उन, उन पर अधिकार हो गया था। More and more of his mind, उनके मस्तिष्क पर उन बातें छाई हुई थी। And at least the embarrassment on his face would not show, उन्होंने ये सोचा कि कम से कम उनके चेहरे के भाव भी सामने प्रकट नहीं होंगे, उनकी घबराहट और शर्मिंदगी उन्हें महसूस नहीं होगी, इसलिए उन्होंने फ़ोन पर बात करना उचित समझा।
Question seven, what did Mister Mukherjee say? Mister Mukherjee ने क्या कहा? Did it comfort Bepin Babu? क्या इसने बिपिन बाबू को सांत्वना दी? Or add to his worries, या इसने उनकी चिंताओं को बढ़ा दिया? तो मेरे बच्चे, मिस्टर मुखर्जी ने भी कहा था कि हाँ, आप तो रांची में थे उन्नीस सौ अट्ठावन में एक कार्यक्रम में। इसने उनको सांत्वना तो नहीं दी बल्कि उनकी चिंताओं को और बढ़ा दिया। अब इसी को आंसर में देखिए। Mister Mukherjee said that he, मतलब Bipin Babu, had been in Ranchi in 1958. Yes, it discomforted Bipin Babu and added to his worries. देखिए प्रश्न से ही उत्तर बन गया। Question number eight, who was Chunnilal? Chunnilal कौन थे? What did he want from Bipin Babu? वो बिपिन बाबू से क्या चाहता था? तो मेरे बच्चे, चुन्नीलाल उनके क्लासमेट थे और वो चाहते थे बिपिन बाबू के पास कि वो उसके लिए कोई जॉब की तलाश कर दे, क्योंकि उसका समय बेहद बुरा समय चल रहा था, बहुत कठिन समय चल रहा था। अब इसी को आंसर में देखिए। Chunnilal was an old schoolmate of Bipin Babu. He wanted from Bipin Babu that he would arrange a job in his rough time for him. Question number nine, why was doctor Chandra puzzled? Doctor Chandra puzzle क्यों थे, परेशान क्यों थे? What was unusual about Bipin Babu loss of memory? Bipin Babu की स्मृति के लोप हो जाने के विषय में असामान्य बात क्या थी? तो मेरे बच्चे, डॉक्टर चंद्रा तो इसलिए परेशान थे क्योंकि उन्हें इस लॉस ऑफ मेमोरी के जो इतनी भयानक बीमारी थी उसके लक्षणों को ही डॉक्टर साहब नहीं जान पा रहे थे। उन्होंने कभी ऐसा अपने जीवन में देखा ही नहीं था, इसलिए वो पजल्ड थे। और जो है बिपिन बाबू की लॉस ऑफ मेमोरी का सबसे बड़ा असामान्य बात ये थी कि वो अपनी एक ट्रिप टू रांची, उनको हर चीज़ याद थी, लेकिन पता नहीं किन कारणों से वे अपनी रांची की ट्रिप को भूल गए थे। इसलिए वो यही उनके साथ एक बहुत बड़ी असामान्य लॉस ऑफ मेमोरी थी। तो इसी को आंसर में देखिए। Doctor Chandra was puzzled to hear about Bipin Babu's symptoms of horrible illness as a loss of memory.
दूसरे का answer, due to some unknown reason, कुछ अनचाहे कारणों से, a trip to Ranchi, the entire episode, पूरी की पूरी घटना रांची जाने की, has slipped out of his mind, mind से निकल गई थी, मस्तिष्क से निकल गई थी। It was unusual about Bipin Babu's loss of memory. इतना तो आप क्वेश्चन से जोड़ दीजिए तो आंसर हो जाएगा। Question number 10, had Bipin Babu really lost his memory? क्या बिपिन बाबू ने वास्तव में अपनी याददाश्त खो दी थी? And forgotten all about a trip to Ranchi, और अपनी रांची की ट्रिप के विषय में पूरी तरह भूल गए थे? तो मेरे बच्चे, ये सब चुनीलाल की हरकत थी, क्योंकि उसने किसी प्रकार से मदद नहीं की थी बिपिन बाबू ने चुनीलाल की, इसलिए उसने ये एक प्रकार से ट्रिक उनके साथ खेल खेला था। वे कभी रांची गए ही नहीं थे। तो इसी को आंसर में देख लेते हैं। No, Bipin Babu had really not lost his memory and forgotten all about a trip to Ranchi. Really he had never gone to Ranchi. सच में वो कभी रांची गए ही नहीं थे। It was a trick played by Chunilal. यह एक ट्रिक थी जो चुनीलाल के द्वारा रची गई थी। ये एक, एक प्रकार से कॉन्स्पिरेसी थी, एक प्रकार का षड्यंत्र था। कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चंस का अंतिम question eleventh, why do you think, आप क्यों सो-, क्यों सोचते हैं Chunnilal did what he did? Chunnilal ने जो किया वो किया। चुन्नीलाल सेज, चुन्नीलाल कहता है, ही हैज नो मनी, उसके पास धन नहीं है। What is it, वह क्या है, दैट ही डज हैव, जो उसके पास है। तो मेरे बच्चे, चुन्नीलाल ने जो किया वो किया क्योंकि बिपिन बाबू ने उसकी, उसके कठिन समय पर किसी प्रकार की कोई सहायता नहीं की थी और उन्होंने एक दोस्त के नाते भी उसके साथ कुछ नहीं किया था। चुन्नीलाल कहता है कि उसके पास धन नहीं है और केवल उसके पास कल्पना शक्ति है, कल्पना है, इसलिए इस प्रकार से इसका आंसर देख लीजिए। I think Chunnilal did what he did because Bipin Babu had not helped him in his rough time. He did nothing for him as a friend. Chunnilal says he has no money. It is imagination that he has.
ये दिए गए question working with the text से लिए गए हैं। पहला क्वेश्चन है the author describes Bipin Babu. Author लेखक जो है वर्णन करता है बिपिन बाबू का एज ए सीरियस, एक गंभीर and hard work hard working man और एक हार्ड वर्किंग मैन की तरह। What evidence can you find, आप किस प्रकार का प्रमाण पाते हैं इन द स्टोरी, कहानी में, टू सपोर्ट दिस, इसका समर्थन करने के लिए। तो मेरे बच्चे, वे एक बड़ी फर्म में 25 वर्ष तक उन्होंने काम किया था और ऐसा माना जाता है कि वो उनकी एक ऐसी प्रतिष्ठा थी कि वे अथक यानी थकान रहित होकर और बड़ी ही कर्तव्य निष्ठा से, ईमानदारी से उन्होंने काम किया था। इसलिए इसका आंसर देखते हैं। The author describes Bipin Babu, author Bipin Babu का वर्णन करता है as a serious and hard working man, एक बड़ा ही गंभीर और परिश्रमी व्यक्ति के रूप में। We can find a clear evidence, हमें एक स्पष्ट प्रमाण प्राप्त करते हैं इन द स्टोरी, इस कहानी में, टू सपोर्ट दिस। मेरे बच्चे, ये तो क्वेश्चन से ही उतार लिया गया, जरा सा आगे जोड़ा मैंने, that he had a reputation, उनकी एक प्रतिष्ठा थी, for being a tireless conscientious worker, एक अथक और कर्तव्यनिष्ठ ईमानदार वर्कर के रूप में, कर्मचारी के रूप में, for 25 years in a big firm, 25 वर्ष तक इन ए बिग फर्म, एक बड़ी सी प्रतिष्ठान में।
क्वेश्चन नंबर टू देखिए, Why did Bipin Babu change his mind about meeting Chunnilal? Chunnilal से मिलने के विषय में बिपिन बाबू ने अपना मस्तिष्क, अपना विचार क्यों चेंज कर दिया, बदल दिया? तो मेरे बच्चे, चुन्नीलाल जब उनके पास आया तो उन्होंने वो जान गए कि चुन्नीलाल आया होगा तो अपने ही काम से आया होगा, कोई न कोई नौकरी के लिए आया होगा, इसलिए उन्होंने विचार पहले न मिलने का विचार किया, फिर सोचा कि चलो चुन्नीलाल से जानकारी भी हो जाएगी कि हम रांची में गए थे अथवा नहीं गए थे, यह बात पता चल जाएगी, इसलिए उन्होंने अपना विचार बदल दिया। दूसरा क्वेश्चन है, What was the result of this meeting? इस मीटिंग का परिणाम क्या रहा? तो मेरे बच्चे, इस मीटिंग का परिणाम ये रहा कि यह जानकर कि वो रांची ट्रिप गए थे तो उन्हें अपनी मेमोरी का लॉस महसूस हुआ, इसलिए वो डॉक्टर चंद्रा के पास मिलने चले गए। अब इसी को आंसर में देखिए। Bepin Babu changed his mind about meeting Chunnilal because he wanted to know reality of Ranchi trip from Chunnilal. The result of this meeting was that knowing about his memory loss, he went to consult Doctor Chandra.
क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, Bepin Babu lost consciousness at Hundru Falls. Bipin Babu ने हड्रू फॉल्स पर अपनी चैतन्यता क्यों खो दी? What do you think was the reason for this? आप क्या सोचते हैं कि इसका कारण क्या था? तो मेरे बच्चे, डॉक्टर चंद्रा के कहने पर वो रांची गए और वे हड्रू फॉल्स भी गए, जहां वे गिर गए थे और उनके हिप में चोट आ गई थी। यही एक कारण था। आंसर देखिए, Bepin Babu lost consciousness at Hundru Falls. We think the reason for this was a fall by him into it. Therefore he had a pain in the hip. Last में देखिए fourth question, how do you think Bepin Babu reacted when he found out that Chunnilal had tricked him? आप क्या सोचते हैं, कैसे सोचते हैं? बिपिन बाबू रिएक्टेड, बिपिन बाबू ने किस प्रकार से प्रतिक्रिया की व्हेन ही फाउंड आउट, जब उन्हें पता चला that Chunnilal had tricked him, कि चुन्नीलाल ने उसके साथ धोखा किया है, उसके साथ षड्यंत्र किया है। तो मेरे बच्चे, उसे जब पता चला तो उसने सोचा कि वास्तव में मैंने बहुत बड़ी गलती की। वह सकारात्मक सकारात्मक सोचने लगा और उसे इस बात का एहसास हुआ कि उसे अपने दोस्त के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। इसी को अब आंसर में देख लेते हैं।
We think when Bipin Babu found out that Chunnilal had tricked him, he reacted positively that it was his forgetfulness to ignore his old friend.
इस प्रकार मेरे बच्चों, ये क्वेश्चन का भाग समाप्त हुआ। आगे हम फिर मिलेंगे, तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।